Must watch film series में आज उस movie पर बात करेंगे जो आपको बताएगी कि ये ज़िंदगी कितनी फ्रेजाइल है और आपके हाथों से कितनी तेज़ी से फिसलती जा रही है। movie का नाम है Dasvidaniya. विनय पाठक साहब जो अमर के किरदार में हैं, वो कभी भी कोई ऐसा काम नहीं करते जो उनके शरीर को खराब करे। ना ही वो जंक फूड खाते हैं, ना ही कोई अल्कोहल लेते हैं और ना ही कोई ड्रग्स। लेकिन उनको एक ऐसी बीमारी हो जाती है जिनसे उनकी डेथ काफ़ी जल्दी होने वाली होती है। फिर वो सोचते हैं कि मैंने तो ऐसा कुछ ज़िंदगी भर किया नहीं, फिर मेरा डेथ क्यों होने वाला है, मुझे ही ऐसी बीमारी क्यों हुई। और ये भाई साहब हर दिन एक टू do list बनाते थे कि आज ये काम कंप्लीट करना है, आज ये कंप्लीट करना है, फिर लास्ट में टिक लगाते थे, ये सारा काम निपट गया है। पर अब तो ज़िंदगी ही ख़त्म होने वाली है। बहुत सारी बातें इन्होंने सोच रखी थी, बहुत सारी चीज़ों के बारे में इन्होंने सोच रखा था कि ये खरीदना है, कुछ लोगों से मिलने के बारे में सोच रखा था, अपने प्यार का इजहार करने के बारे में सोच रखा था, पर वो सब काम टालते जा रहे थे। इनको लग रहा था ज़िंदगी तो अभी बची ही हुई है, कौन सा ये कल ख़त्म होने वाली है। लेकिन अब मौत सामने जब खड़ी है तब इनको वो सारी बातें याद आती है जो ये करना तो चाहते थे पर टालते गए। तब जाके ये एक लास्ट टू do list बनाते हैं जिसमें दस चीज़ें हैं। चाहे इनको कार खरीदना हो, किसी लड़की को प्रपोज करना हो, किसी पुराने दोस्त से मिलना हो, वो दोस्त जिनसे ये बचपन में इतनी गहरी दोस्ती रखते थे कि उनके लिए जान भी दे सकते थे, लेकिन बहुत सालों से सभी अपने कामों में व्यस्त हो गए थे और एक दूसरे को वक्त नहीं दे पा रहे थे। ये फिल्म आपको सिखाएगी कि खुद से एक बातचीत करना कितना ज़रूरी है। जो आपको पसंद है, जो आप करना चाहते हैं, उसे कल पर ना टालें। कल कब कल नहीं रहेगा इसके बारे में किसी को नहीं पता, कब क्या किसके साथ हो जाएगा इसके बारे में नहीं पता। तो जो भी आप करना चाहते हैं यदि वो सही है, आपको भी प्रगति के रास्ते पे ले जाएगा और आपके देश को भी। फिर वैसे काम को करने में देरी नहीं करनी चाहिए। ये प्रोक्रेस्टिनेशन का पछतावा पूरी ज़िंदगी रह जाता है, तो ये काम बिल्कुल ना करें। और दूसरी बात जो ये movie सिखाएगी कि किसी को भी तुरंत जज नहीं कर लेना चाहिए। जैसे ये जब अपने पुराने दोस्त से मिलने जाते हैं और उनकी वाइफ देख लेती है एक पेपर कि इनको कैंसर है, वो जज करने लगती है कि ये भाई साहब पैसा मांगने यहाँ आए हैं, ये अपने दोस्त से मिलने नहीं आए हैं। और जब ये बात इनको पता चलता है तो इनको बहुत बुरा लगता है और वहाँ से ये चले जाते हैं। तो किसी की ज़िंदगी का आखिरी दिन है और उसके बारे में ऐसा पता चल जाए या फिर उसके बारे में कोई ऐसी सोच रखे, ये बात किसको अच्छी लग सकती है। तो किसी के बारे में इतनी जल्दी राय ना बनाएं, पूरी बात पता कर लें, क्या सच में उसे किसी की ज़रूरत है या फिर सच में बस वो ऐसे ही मिलने आया हो। और एक बात ये फिल्म सिखाती है कि जब भी कोई शरीर में प्रॉब्लम होता है, कोई भी फिजिकल दिक्कत होती है, तो एक अच्छे डॉक्टर से सलाह लें, ये ना कि तांत्रिकों के चक्कर में पड़ जाएं, उनसे कुछ नहीं होने वाला है। इस फिल्म का पहला सॉन्ग ज़िंदगी के लिए, वो काफ़ी खूबसूरत है, उस सॉन्ग को आप ज़रूर सुनें। और ये फिल्म भी काफ़ी अच्छी है, थोड़ी स्लो लग सकती है, लेकिन ये फिल्म जो मैसेज देना चाहती है वो काफ़ी कमाल का है, तो इस फिल्म को आप एक बार ज़रूर देखें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, ख्याल रखिए आप।